Guys welcome back to my channel और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप घर पे खुद से अपने बालों को किस तरीके से कर्ल कर सकते हो फॉर एनी फ़ंक्शन तो ये है मेरे बाल बिफोर कर्लिंग सबसे पहले मैं एक कॉम की हेल्प से अपने बालों को अच्छे से डीटेंगल कर लूँगी सो that curling के टाइम कोई ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। और इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि आज मैं खुद से पहली बार अपने बालों को कर्ल करने जा रही हूँ घर पे। सो, video के एंड तक ज़रूर देखिएगा। अच्छा एक चीज़ आपको नहीं लगता कि आज मेरे जो बाल है वो काफ़ी शाइन कर रहे हैं? तो वीडियो में मैं आपको आगे ज़रूर बताऊँगी कि मेरे बाल आज इतने शाइन क्यों कर रहे हैं। कर्लिंग के लिए मैं यूज़ करूँगी अपना नॉर्मल वाला कर्लर और सबसे पहले मैं अपने बालों को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लूँगी, हाफ़ को लेफ़्ट में ले लूँगी, हाफ़ को राइट में। तो लेफ़्ट साइड के बालों में से एक पोर्शन में निकाल लूँगी और उसे राउंड राउंड कर लूँगी इस तरीके से अपनी कर्लिंग रॉड पे। सात से आठ सेकंड के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दीजिएगा और उसके बाद फर्स्ट कर्ल इज़ रेडी. तो अच्छा, मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता रही थी कि मेरे बाल आज इतने शाइन क्यों कर रहे हैं। तो शूट से जस्ट पहले मैंने यूज़ किया है MamaEarth का onion shampoo plus onion conditioner. मुझे आज भी याद है व्हेन आई वॉज़ प्रेग्नेंट तो मुझे उस टाइम पे एक्सट्रीम वाला hair fall स्टार्ट हो गया था। उस टाइम मेरे पास ये वाला शैम्पू नहीं था, बट मुझे एक चीज़ पता थी कि Onion जो होता है ना वो बहुत अच्छा होता है hair fall को कंट्रोल करने के लिए। तो मैं लिटरली Onion जूस निकालती थी और उसे अपने बालों में लगाती थी। पिछले दस से बारह दिन से मैं ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ और मुझे hair fall में काफ़ी आराम मिला है। इस शैम्पू में है onion and plant keratin. Onion में बहुत सारा Sulphur एंड Potassium होता है जिसकी वजह से आपके hair fall को कंट्रोल करता है और एक्स्ट्रा हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। उसके अलावा ये जो Keratin है ना, ये हेल्प करता है आपके बालों को frizz-free बनाने में, आपके बालों को अच्छे से नरिश करता है और जो एक्स्ट्रा पहले से आपकी डैमेज हो रखी है ना बालों की, उसको रिपेयर करता है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा शैम्पू है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और देखो रातों रात तो कोई मैजिकल चीज़ है नहीं है दुनिया में कि रातों रात ही आपका hair fall कंट्रोल हो जाएगा। डेफिनेटली थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन बहुत अच्छा शैम्पू है, Sulphate free शैम्पू है, जो हार्मफुल केमिकल्स है वो इसमें बिल्कुल भी नहीं है। प्राइस आपको इसका पड़ जाता है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़, यानी कि around three fifty rupees. But अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हो तो आपको extra twenty percent rupees off मिल जाएगा, यानी कि करीब सेवेंटी रुपीज़ का ऑफ आपको मिल जाएगा। इंडियन ब्रांड है, बहुत अच्छी बात है। और उसके अलावा ये रिसाइकिल करते हैं प्लास्टिक को, जितना यूज़ करते हैं उससे ज़्यादा रिसाइकिल करते हैं। एंड शैम्पू के बाद आपको यूज़ करना है Onion Conditioner. इसमें है onion plus coconut oil. Onion की प्रॉपर्टीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी है। कोकोनट ऑयल जो होता है ये बहुत अच्छे से आपके बालों को नरिश करता है, प्लस फॉलिकल्स में डीपली पेनिट्रेट करके बालों को बहुत अच्छा ग्रोथ देता है और काफ़ी अच्छे तरीके से आपके बालों को शाइनी एंड frizz-free बनाता है। एंड ये Conditioner भी है फ्री फ्रॉम हार्मफुल केमिकल्स। तो ये तो बातें होगी शैम्पू के बारे में। अब चलिए अपना काम स्टार्ट करते हैं। एक मेरा पोर्शन ऑलरेडी कर्ल हो चुका है। नाउ मैं सेकंड पोर्शन लूँगी बालों का, उसे भी थोड़ा सा राउंड राउंड करके इस तरीके से, ताकि वो ज़्यादा फैले ना, और उसे फिर से अपनी कर्लिंग रोड पे इस तरीके लगा दूंगी। और इस तरीके से आप ना अपने सारे बालों को कर्ल कर सकते हो। बहुत ही ईजी है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना, हाथ ना जल जाए। मेरा इस वीडियो के टाइम पे ना दो बार हाथ जला, सच्ची बता रही हूँ। तो थोड़ा सा पर्सनल हम यहाँ पे चिट चैट भी कर सकते हैं। और इस तरीके से सेकंड पोर्शन हमारा यहाँ पे हो गया कर्ल।
थोड़ा सा नर्वस थी क्योंकि मैं भी खुद फ़र्स्ट टाइम घर पे कर्ल कर रही थी तो आप मेरा फेस देख के समझ सकते हो कि मैं थोड़ा नर्वस हूँ यहाँ पे। तो ये अब मैं ले रही हूँ थर्ड सेक्शन और इस तरीके से ना आप अपने पूरे बालों को कर्ल कर सकते हो। मैं यहाँ पे सिर्फ़ हाफ़ बालों को, यानी कि हाफ़ साइड के बालों को ही कर्ल करके दिखाऊँगी। सेकंड हाफ़ वाला आप ऑटोमेटिकली सेम तरीके से कर सकते हो। अच्छा एक एडिशनल चीज़ बताती हूँ, अगर आपको बहुत अच्छे वाले कर्ल्स बनाने हैं ना तो बालों की जो टिप है ना, उसको ज़रूर कर्लर के अंदर रखिए। इस तरीके से आपके जो कर्ल्स है वो और भी ज़्यादा अच्छे बनेंगे। कर्लर के अंदर आपको बालों को ना दस सेकंड से ज़्यादा नहीं रखना, क्योंकि उससे आपके बालों का बर्न होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उस चीज़ का ध्यान रखिए। तो यहाँ पे मेरे एक साइड के ऑलमोस्ट हाफ़ बाल ऑलरेडी कर्ल हो चुके हैं, हाफ़ बचे हैं। अच्छा एक और चीज़ गर्ल्स की, अगर आपको बहुत ज़्यादा वाले कर्ल्स चाहिए ना तो बालों का सेक्शन थोड़ा थोड़ा करके ले, और अगर थोड़ा मीडियम से कर्ल चाहिए ना, यानी कि बिल्कुल काम चलाओ से कर्ल, तो ज़्यादा वाला सेक्शन भी आप बालों का ले सकते हैं। एक इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ आपको कि ये वाला जो वीडियो है ना, ये मैंने रात को साढ़े बारह बजे स्टार्ट किया था शूट करना। दिन में इतना टाइम मिल नहीं पाता क्योंकि वेरोनिका भी काफ़ी छोटी है और बहुत बिजी रहता है पूरा का पूरा दिन, काफ़ी एक्टिव होता है। रात में थोड़ा बहुत टाइम मिल पाता है, उसी टाइम पे मैं शूट करती हूँ। इनफैक्ट अभी भी जब मैं शूट कर रही हूँ ना, तो बीच में वेरोनिका ऑलरेडी दो बार उठ चुकी है, तो बीच में मुझे कैमरा ऑफ करना पड़ता है, फिर फटाफट से वेरोनिका को संभालती हूँ, फिर आगे खुद से दोबारा शूट स्टार्ट करती हूँ। तो काफ़ी स्ट्रगलिंग सा फेज़ है, बट it's okay, कोई बात नहीं, निकल जाएगा। I am really enjoying motherhood phase. Anyway girls, तो ये हम हमारा काफ़ी हद तक हमारे बाल ऑलरेडी कर्ल हो चुके हैं। अभी मैं ये जो बाल बचे हैं ना, इनके तीन से चार सेक्शन और करूँगी। अच्छा, मैं नीचे क्यों देख रही हूँ बार बार? ओ अच्छा, मिरर रखा हुआ है नीचे। यार मैं भूल ही गई कि मैं, अच्छा अब याद आया कि मुझे कैमरे की साइड भी देखना है। एनीवे anyway, अभी ये वाला सेक्शन हो चुका है कंप्लीट। अब जो बाल बचे ना, उसमें से मैं शायद तीन सेक्शन और अभी करने वाली हूँ। इस वीडियो में मैंने दो डिफरेंट इयरिंग्स यूज़ किए हैं, आई I mean mean, दो डिफरेंट पेयर्स यूज़ किए हैं। एंड I am sure कि बहुत सारी गर्ल्स के कमेंट्स आने वाले हैं कमेंट सेक्शन में कि दी लिंक दीजिए कहाँ से इयरिंग्स खरीदे। तो मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी। मेरे पास बहुत सारे इयरिंग्स आए थे, एक इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम स्टोर से मैंने ख़रीदे थे, उनका लिंक मैं आपको आने वाली वीडियो में ज़रूर दे दूँगी। हम्म, तो अब ये वाला पोर्शन हमारा हो गया कर्ल। ये मुझे ऐसा लगा कि नीचे से ज़्यादा अच्छे से नहीं हुआ था, बट it's okay, अभी के लिए चल जाएगा। नाउ मैं ले रही हूँ एक अलग से पोर्शन, अब मैं इसको कर्ल करूँगी कलर की हेल्प से। तो एक्चुअली ये वाली वीडियो बनाने का मेरा प्लान था नहीं, बट जो वीडियो हमने शूट की थी ना, वो प्रॉपरली शूट नहीं हो पाई थी, तो एक नई वीडियो हमें क्रिएट करनी पड़ी ये वाली, तो इसलिए ये काइंड ऑफ अनप्लान्ड वीडियो आप बोल सकते हो। सो, अब थोड़ा सा ही बचा है, बस ये लास्ट पोर्शन है और मैं इसको कर कर्ल करके ख़त्म करूँगी, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि यार बहुत टाइम लग गया मुझे। तो ये हो गया हमारा लास्ट पोर्शन कर्ल, और You can see कि ये हो गया हमारा हाफ़ साइड के बाल हमारे कर्ल हो गए प्रॉपरली। और सेम तरीके से अब मैं दूसरी साइड के बाल भी कर्ल कर लूँगी और ये हो गए हमारे सारे बाल कर्ल। एंड नाउ अब मैं स्टाइल करूँगी अपने मोस्ट uh, क्या बोलते हैं इसको फेवरेट जो इयरिंग्स है वो वाले। ये वाले इयरिंग्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो इसे मैं आज स्टाइल करने वाली हूँ आज की वीडियो में। एंड यू कैन सी कि इन वाले Hairstyle के साथ ये वाले इयरिंग्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। सो गर्ल्स आप भी घर पे इस तरीके से ट्राई कर सकते हो एक अच्छा सा Hairstyle. एंड मैं आपसे मिलती हूँ नए वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then you girls take care and bye bye and stay happy.